हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज से हम शुरू करने वाले हैं क्लास टेंथ का physics, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक तरह से कहा जाए तो साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है physics, जो कि आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि बोर्ड एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन इससे भी आते हैं और रसायन विज्ञान से भी और बायोलॉजी से भी, परंतु सबसे ज़्यादा physics से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसलिए हम physics को बहुत ही अच्छे से इस वीडियो में समझेंगे और एक एक करके चैप्टर वाइज सीक्वेंस में वीडियो को देखेंगे और बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम देख लेते हैं सबसे पहला चैप्टर जिसका नाम है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। ठीक है, तो नाम यही है, नाम क्या है, प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। ठीक है, तो ये चैप्टर का नाम है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। ठीक है, तो इसमें, इस चैप्टर में हम बहुत ही आसानी से समझेंगे, एक एक जो टॉपिक आएगा उसे बहुत ही अच्छे से और बहुत ही इजी वे में समझेंगे। और मैं आशा करता हूं कि आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं होगी और एक एक टॉपिक आपको समझ में आ जाएगा। केवल एक ही बात कहूँगा कि आप थोड़ी सी पेशेंस रखिएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं सबसे पहला टॉपिक कि प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि प्रकाश है क्या, तभी तो हम जानेंगे कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है और अपवर्तन क्या होता है। तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं कि प्रकाश कहते किसे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे प्रकाश, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, लाइट्स कहते हैं। ठीक है, तो प्रकाश अर्थात प्रकाश या लाइट क्या होता है, तो सबसे पहली बात इसकी अगर हम डेफिनेशन पे करें तो प्रकाश क्या है, प्रकाश भी एक ऊर्जा का ही रूप है। ठीक है, प्रकाश क्या है, प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है जिसके कारण हमें क्या होता है, जिसी के कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। मतलब कहा जाए ऐसे अगर डेफिनेशन कहा जाए तो प्रकाश ऊर्जा का रूप है जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। ठीक है, क्योंकि अगर प्रकाश ना रहे और हमारे पास जैसे आप कहें कि आंखें ही ना रहे तो भाई हमें दिखाई नहीं देगी, परंतु ये बात है कि यदि प्रकाश ना रहे और आपके पास आंखें भी हों तब भी आप नहीं देख सकते जब तक कि प्रकाश ना हो तो। ठीक है, परंतु इसलिए मैं कह सकता हूँ, हम कह सकते हैं कि प्रकाश के कारण ही, मतलब प्रकाश की उपस्थिति में ही हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। तो हम क्या लिखेंगे कि हम यही लिखेंगे कि प्रकाश, प्रकाश क्या है, प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है। ठीक है, प्रकाश क्या है, प्रकाश ऊर्जा के एक रूप है जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। तो हम क्या लिखेंगे, जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती हैं। ठीक है, तो यही से हम डेफिनेशन क्या कहेंगे, प्रकाश क्या है, एक ऊर्जा का रूप है जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। अब भैया कैसे दिखाई देती हैं, तो इसे भी हम समझ लेते हैं। मान लेते हैं ये कोई क्या है, मान लेते हैं ये कोई वस्तु है, समझिएगा, मान लेते हैं ये क्या है, कोई वस्तु है, समझिएगा ये कोई वस्तु है। और ये क्या है, मान लेते हैं ये सूर्य है, ठीक है, ये क्या है, सूर्य है, ठीक है। और यहाँ से प्रकाश की किरणें यहाँ से क्या हो रही है, प्रकाश की किरणें ऐसे जा रही हैं, ठीक है, प्रकाश की किरणें इस पर क्या हो रही हैं, आपतित हो रही हैं, इस पे क्या हो रही है, आपतित हो रही है, अर्थात जा रही हैं, ठीक है। और यहाँ पे मान लेते हैं यहाँ पे कोई भी वस्तु है जो इसे, कोई भी मतलब व्यक्ति है जो इसे देख रहा है, ये इसकी आंखें हैं जो उसको देख रही है। तो भैया ये कैसे दिखाई देता है, जब प्रकाश की किरणें इस वस्तु पर आपतित होती है और आपतन होने के पश्चात ये वस्तु क्या करता है, इस प्रकाश की किरणों को क्या करता है, परावर्तित करता है, इसी प्रकाश की किरणों को परावर्तित करता है। और ये क्या करता है, हमारी प्रकाश के किरणों को परावर्तित ये करके और हमारे आंखों तक क्या होता है, आता है, जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। ये प्रकाश की किरणों, जैसे यहाँ से सूर्य से प्रकाश की किरणें निकली और इस पर आपतित हुई, आपतित होने के बाद ये वस्तु क्या करता है, इस प्रकाश की किरणों को परावर्तित कर देता है। और परावर्तन होने के कारण ही यह हमारे आंखों पे आके पड़ती हैं, जिसके कारण हमें वस्तु दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ऐसे हमें क्या होता है, कोई भी वस्तु दिखाई देती है। कब दिखाई देते हैं, जब क्या करता है वो वस्तु प्रकाश की किरणों को परावर्तित करता है। अब परावर्तित करना क्या होता है, जैसे यहाँ पे बताया गया है परावर्तन तथा अपवर्तन, तो परावर्तन अपवर्तन हम आगे समझेंगे। केवल आपको ये समझना है कि कोई भी वस्तु जब प्रकाश की किरणों को परावर्तित करता है, जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। और यहाँ से आपको लाइट समझ में आ गया होगा। लाइट्स क्या है, मतलब जो प्रकाश है वो ऊर्जा का रूप है, जिसके कारण हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है, ठीक है। अब हम आते हैं कि प्रकाश तो हम समझ गए, अब हम जानेंगे कि प्रकाश के स्रोत कौन कौन से हैं, प्रकाश कहाँ कहाँ से उत्पन्न होता है, इसके कौन कितने माध्यम है कि जिसके कारण हमें प्रकाश प्राप्त हो सकता है, तो उसे हम समझते हैं। तो प्रकाश के हम दूसरा समझेंगे प्रकाश का स्रोत, ठीक है। तो इसको मैं मिटका दे रहा हूं, ठीक है। अब हम देखेंगे प्रकाश का स्रोत, प्रकाश का स्रोत, ठीक है। तो प्रकाश के कितने स्रोत हैं, तो भैया प्रकाश के निम्नलिखित स्रोत हैं, बहुत सारे स्रोत हैं। तो हम क्या लिखेंगे, प्रकाश के, प्रकाश का निम्नलिखित स्रोत हैं। अब भैया कौन कौन से निम्नलिखित स्रोत हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं कि वो निम्नलिखित स्रोत कौन कौन से हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे सबसे पहला तो सबसे बड़ा प्रकाश देने वाला क्या है, सूर्य ही है, ठीक है। तो सबसे पहला क्या हो जाएगा, सूर्य। दूसरा क्या है, चंद्रमा, तारे हैं, विद्युत बल्ब है, ठीक है, विद्युत बल्ब से भी प्रकाश मिलता है, जैसे कि लाइट से जल रहे हैं, ठीक है। और अगला फिर से मोमबत्ती भी हम कह सकते हैं, ठीक है, मोमबत्ती आदि आप लगा लेंगे, ठीक है। बहुत सारे ऐसे चीज हैं जिससे क्या होता है, प्रकाश हमें प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये उसका स्रोत हो गया, ठीक है। हमने कुछ महत्वपूर्ण स्रोतों को लिख दिया है जिससे हमें क्या होते हैं, प्रकाश मिलते हैं। अब आते हैं कि प्रकाश के स्रोतों के दो प्रकार होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं इसे भी समझते हैं। सबसे पहला होता है, सबसे पहला क्या होता है, दीप्त प्रकाश स्रोत, ठीक है, दीप्त प्रकाश स्रोत। तो भैया दीप्त प्रकाश स्रोत क्या होता है, और दूसरा होता है अदीप्त प्रकाश स्रोत। तो उसे हम समझेंगे। पहले हम समझते हैं दीप्त प्रकाश स्रोत किसे कहते हैं। तो याद रखेंगे दीप्त प्रकाश स्रोत के बारे में कि वह प्रकाश मतलब वे स्रोत जो क्या होता है, वे प्रकाश का स्रोत जो स्वयं उत्पन्न होता है, मतलब ऐसा स्रोत जो स्वयं उत्पन्न करता है प्रकाश को, उसे ही हम क्या कहते हैं, दीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, वे प्रकाश स्रोत जो क्या करता है, वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं ही प्रकाश उत्पन्न करता है उसे, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम दीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं। मतलब उसे हम क्या कहते हैं, उसे दीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले हमने डेफिनेशन बता दिया, क्या बताया है कि मतलब वो प्रकाश स्रोत जो स्वयं ही प्रकाश उत्पन्न करते हैं, दूसरों पर आश्रित नहीं होते हैं। जैसे क्या हो जाएगा, एग्जाम्पल से मैं बताता हूँ, जैसे एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा, ठीक है। जैसे हमारा जो सूर्य हो गया, ठीक है, सूर्य हो गया, ठीक है, ये दूसरों पर आश्रित नहीं होता है, ये स्वयं ही प्रकाश उत्पन्न करता है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो ये सूर्य हो गया। जैसे कि तारे हैं, ठीक है, तारे हैं, ये भी स्वयं किसी पर आश्रित नहीं होते हैं, ये स्वयं ही प्रकाश उत्पन्न करते हैं। जैसे कि विद्युत बल्ब हो गया, ठीक है, आदि हम क्या दे रहे हैं, ठीक है। विद्युत बल्ब भी क्या करता है, स्वयं ही प्रकाश को उत्पन्न करता है, ठीक है। ये किसी पर आश्रित नहीं होता है कि वे प्रकाश जो मतलब दूसरे कोई हमें प्रकाश देंगे तो उस प्रकाश से हम भी चमकेंगे, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। ये स्वयं ही अपने अपने प्रकाश को उत्पन्न करते हैं, किसी दूसरे से प्रकाश लेते नहीं है, ठीक है। ये जैसे सूर्य हो गया, तारे होंगे, विद्युत बल्ब हो गए आदि, ठीक है। अब आते हैं कि अदीप्त प्रकाश स्रोत किसे कहते हैं, ठीक है। तो दूसरा हम समझते हैं, कंपेयर करके समझेंगे तो अच्छे समझ में आएगा। तो यहाँ से अदीप्त प्रकाश स्रोत जब समझेंगे तब जाके आपको समझ में अच्छे से आएगा। अदीप्त प्रकाश स्रोत, तो अदीप्त प्रकाश स्रोत किसे कहते हैं, तो याद रखेंगे वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश को उत्पन्न नहीं करते हैं बल्कि दूसरों पर आश्रित रहते हैं, उसे अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? मतलब कहने का मतलब है वे स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करते हैं बल्कि दूसरों पर आश्रित रहते हैं। दूसरों पर आश्रित रहने का मतलब ये होता है कि वे दूसरों से प्रकाश लेते हैं और उससे वे चमकते हैं, ठीक है। उससे वे क्या करते हैं, प्रकाश को क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं, ठीक है। इसलिए कहा जा रहा है वे दूसरों पर आश्रित रहते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं, अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं। जैसे कि चंद्रमा, चंद्रमा क्या है, सूर्य से प्रकाश को क्या करती है, ग्रहण करके और रात को चमकती है। दिन में सूर्य से प्रकाश लेती है और रात को क्या करती है, वो चमकती है, ठीक है। तो चंद्रमा क्या हो गई, अदीप्त प्रकाश स्रोत हो गई। जैसे कि कांच होता है, कांच भी क्या करता है, सूर्य से प्रकाश लेता है तभी वो कांच भी चमकता है। यदि सूर्य ना रहे तो कांच चमकेगा नहीं, ठीक है। तो वो भी क्या होता है, वो भी किसी से प्रकाश लेकर कांच भी क्या करता है, चमकता है, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा कि वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करते हैं बल्कि दूसरों पर आश्रित रहते हैं, उसे अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन हम लिखेंगे कि वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करते हैं बल्कि दूसरों, ये दूसरों तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा शायद, दूसरों पर आश्रित रहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, अदीप्त अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं। ठीक है, मतलब वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश को उत्पन्न नहीं करते हैं बल्कि दूसरों पर आश्रित रहते हैं, उसे हम अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल से आप समझेंगे बहुत ही अच्छे से। जैसे एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, चंद्रमा। ठीक है, सबसे पहला हो जाएगा चंद्रमा, ठीक है, दूसरा हो जाएगा कांच, ठीक है, ये सभी क्या है आदि हम कर सकते हैं और बहुत सारे हो जाएंगे। ठीक है, तो ये मुख्य दो हैं, जैसे चंद्रमा और कांच, ये सूर्य से प्रकाश लेते हैं और उसके बाद चमकते हैं। ठीक है, कांच सूर्य से ही नहीं अदर कोई भी चीज से वो क्या होता है, लेता है प्रकाश। ठीक है, और उससे वो क्या करता है, चमकता है। ठीक है, तो ये हमें समझ में आ गया होगा। आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा कि प्रकाश कहते किसे हैं और प्रकाश के दो जो होते हैं, दीप्त प्रकाश स्रोत और अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते किसे हैं। और डेफिनेशन यहीं से याद हो गया होगा, जो मतलब वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश को उत्पन्न करते हैं उसे हम दीप्त प्रकाश स्रोत, और जो स्वयं प्रकाश को उत्पन्न नहीं करते हैं बल्कि दूसरों पर आश्रित रहते हैं उसे अदीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम देखेंगे प्रकाश के बारे में थोड़ी सी और बात हम जानेंगे कि प्रकाश के गुण कौन-कौन से होते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका जो प्रॉपर्टीज होता है। ठीक है, क्योंकि यहीं से बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। ठीक है, तो बहुत ही ध्यान से समझेंगे और एक एक पॉइंट्स को आप नोट रखें, नोट्स में बना लेंगे। ठीक है, तो मैं यही कहूंगा कि यदि आप हमारे चैनल पे नहीं हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दूसरी बात कि आपको क्लास टेंथ का physics, chemistry, बायोलॉजी तीनों अच्छे से पढ़ाई करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जाएगा physics, chemistry, बायोलॉजी तीनों का। उस लिंक पर क्लिक करके आप प्लेलिस्ट के अनुसार एक एक करके चैप्टर वाइज सीक्वेंस में वीडियो को देख सकते हैं और अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपको कोचिंग या स्कूल में कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आता है तो उस टॉपिक का नाम लिखिए यूट्यूब पर, अंत में हमारे चैनल का नाम लिख देंगे, आपको वीडियो वहाँ से भी मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी जाकर अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि लाइट्स का प्रॉपर्टीज क्या होता है, मतलब प्रकाश के जो विशेषताएं या हम कह सकते हैं गुण कौन-कौन से होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आगे हम देखते हैं प्रकाश के गुण। तो प्रकाश के कौन-कौन से गुण होते हैं इसे हम समझेंगे बहुत ही अच्छे से, और मैं आशा करता हूं कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में भी आ जाएगा एक एक पॉइंट्स। ठीक है, तो अब हम देखेंगे प्रकाश का गुण या हम कह सकते हैं विशेषताएं। ठीक है, तो प्रकाश के क्या होते हैं गुण या विशेषताएं क्या होते हैं, निम्नलिखित होते हैं। बहुत सारे प्रकाश के गुण होंगे भैया, तो हम क्या लिखेंगे कि इसके निम्नलिखित गुण होते हैं। अब भैया कौन कौन से गुण होते हैं इसे हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहला गुण, ठीक है, तो सबसे पहला गुण ये याद रखेंगे कि प्रकाश क्या होता है, प्रकाश अदृश्य होता है, ठीक है। प्रकाश क्या होता है, अदृश्य होता है, परंतु प्रकाश की उपस्थिति में ही हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। यदि प्रकाश वहां पे उपस्थिति ना हो, प्रकाश वहां पे ना हो, तो हमें कोई भी वस्तु दिखाई ना दे, नहीं देंगे। जब क्यों, बल्कि हमारे पास आंखें रहेंगे फिर भी हम देख नहीं सकते जब तक प्रकाश वहां पे उपस्थिति नहीं होगा तो। और प्रकाश अदृश्य होता है, यदि अदृश्य नहीं होता तो हमें कोई भी वस्तु दिखाई नहीं देती, ठीक है। जैसे मेरा हाथ ही है, ये अदृश्य तो है नहीं, अदृश्य नहीं है, इसके कारण आप पीछे के हिस्से को नहीं देख सकते, परंतु अदृश्य हो, अदृश्य अगर प्रकाश नहीं होता तो हमें कोई भी चीज़ नहीं दिखाई देती, ठीक है। तो इसलिए कह रहे हैं कि प्रकाश क्या है, प्रकाश अदृश्य होता है और जिसके कारण मतलब प्रकाश क्या होता है, अदृश्य होता है और इसके उपस्थिति में हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है, ठीक है। तो हम पहला गुण यह लिखेंगे कि प्रकाश अदृश्य होता है परंतु इसकी उपस्थिति में हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है, ठीक है। तो सबसे पहला गुण ये याद रखेंगे, प्रकाश अदृश्य होता है परंतु जिस मतलब प्रकाश क्या होता है, अदृश्य होता है और परंतु इनकी उपस्थिति में ही क्या होता है, और इनकी उपस्थिति में हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। तो यहाँ पे परंतु ना डाल के हम क्या कह सकते हैं, और हम कह सकते हैं कि प्रकाश अदृश्य होता है और इसकी उपस्थिति में, इसकी या इनकी हम कह सकते हैं, तो हम लिख दे रहे हैं इसकी, इसकी उपस्थिति में हमें कोई भी वस्तु दिखाई देती है। तो सबसे पहला है आपको मतलब प्रॉपर्टी समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हम दूसरे प्रॉपर्टीज पे, ठीक है। तो दूसरे गुण क्या हो जाएगा कि प्रकाश का, प्रकाश का वेग या चाल कितना होता है। तो याद रखेंगे प्रकाश का वेग या चाल आपसे अगर पूछ लिया जाए कि प्रकाश का वेग कितना होता है, तो याद रखेंगे प्रकाश का वेग होता है three into ten to power eight metre प्रति सेकेंड होता है। तो इस पॉइंट को याद रखेंगे कि प्रकाश का वेग या चाल कितना होता है, three into ten to power eight metre प्रति सेकेंड होता है, ठीक है। अगला पॉइंट याद रखेंगे तीसरा कि प्रकाश का, ये जो टॉपिक आपको लिखवाया जा रहा है ये सभी इंपॉर्टेंट है, बहुविकल्पी में पूछ लिया जाता है कि प्रकाश का वेग कितना होता है और ऑप्शन में दो तीन चार को दे दिया जाएगा और उसमें कहीं मात्रक भी याद रखेंगे क्योंकि मात्रक भी गलती दे दिया जाता है, ठीक है। और लोग लड़के क्या होते हैं केवल इतने ही देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे। अब अगला पॉइंट कि प्रकाश का तरंग दैर्घ्य, ठीक है, प्रकाश का प्रकाश का तरंगदैर्ध्य कितना होता है? तो याद रखेंगे प्रकाश का तरंगदैर्घ्य 4000 एंगस्ट्रॉम से 8000 एंगस्ट्रॉम के बीच में होता है। ठीक है, तो इस पॉइंट को याद रखेंगे कि प्रकाश का तरंगदैर्घ्य 4000 एंगस्ट्रॉम से 8000 एंगस्ट्रॉम के बीच में होता है, मध्य में होता है। ठीक है, तो इस पॉइंट को याद रखेंगे। अगला पॉइंट चौथा आपको याद रखना है कि प्रकाश होता है वो सामान्यतः क्या होता है, सीधी रेखा में गति करता है। ठीक है, या गमन करता है। तो प्रकाश, प्रकाश सामान्यतः सीधी रेखा में गति करता है। ठीक है, जैसे कि ऐसे प्रकाश क्या होता है, सीधी रेखा में गति करता है। ठीक है, ये न्यूटन ने बताया था। ठीक है, परंतु हाइगेंस ने बताया कि प्रकाश क्या होता है, प्रकाश तरंगों के रूप में भी गति करता है। न्यूटन ने बताया कि प्रकाश क्या होता है, सीधी रेखा में गति करता है, परंतु हाइगेंस ने बताया कि प्रकाश क्या होता है, तरंगों में भी गति करता है, प्रकाश तरंगों के रूप में गति करता है। तो इस पॉइंट को भी याद रखेंगे कि प्रकाश जो होता है, प्रकाश तरंगों के रूप में भी गति करता है। ठीक है, प्रकाश क्या होता है, तरंगों के रूप में भी गति करता है। जैसे कहने का मतलब है कि प्रकाश इस तरह से भी गति करता है, तरंगों के रूप में भी गति करता है। ठीक है, हाइगेंस ने बताया। अगला पॉइंट याद रखेंगे कि जो प्रकाश होता है वो पारदर्शी माध्यम से क्या होता है, गुजर, गुजर जाता है। ठीक है, जो प्रकाश होता है पारदर्शी माध्यम से गुजरता है और अपारदर्शी माध्यम से नहीं गुजरता है। ठीक है, तो प्रकाश क्या होता है, यहाँ पर मैं शॉर्ट में लिखते रहूं, प्रकाश क्या होता है, पारदर्शी माध्यम से क्या होता है, गुजरता है। ठीक है, शॉर्ट में लिखते रहूं, प्रकाश पारदर्शी माध्यम से गुजरता है और अपारदर्शी माध्यम से, और अपारदर्शी माध्यम से नहीं गुजरता है। ठीक है, प्रकाश क्या होता है, पारदर्शी माध्यम से गुजरता है और अपारदर्शी माध्यम से नहीं गुजरता है। अब भैया आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि पारदर्शी माध्यम किसे कहते हैं और अपारदर्शी माध्यम कहते किसे हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे पारदर्शी माध्यम हम कह सकते हैं, ऐसे अगर सिंपल वे में कहा जाए तो जैसे कि आपका जो कांच होता है वो क्या होता है, पारदर्शी माध्यम होता है। जैसे कि जल होता है वो पारदर्शी माध्यम होता है। जैसे और अपारदर्शी माध्यम क्या होता है, जैसे कि आपका क्या हो जाएगा, मान लेते हैं ये बोर्ड ही हो गया, ठीक है, जिसको मतलब प्रकाश आर पार चला जाए उसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश जिससे पार आर पार चला जाता है उसे हम पारदर्शी माध्यम कहते हैं। जैसे कि जल में भी आर पार चला जाता है, ठीक है, जैसे कांच होता है, प्रकाश कांच को क्या करता है, भेद कर निकल जाता है आगे, कांच अगर रख दिया जाए और प्रकाश लाइट बारा जाए तो उसके पीछे भी लाइट चला जाता है, तो वो पारदर्शी माध्यम हो गया। और अपारदर्शी माध्यम जैसे लकड़ी हो गया, लोहा हो गया, इसको अगर अगर मान लेते हैं ये मेरा हाथ ही हो गया, इस पर अगर लाइट बारें तो क्या जहाँ पर लाइट इतना दूर पर बारते हैं तो क्या पीछे भी लाइट निकल जाएगा, क्या इसके पीछे भी प्रकाश जाएगा? तो नहीं जाएगा ना, ठीक है। कोई ये दीवार है, दीवार पर मैं लाइट बारूँ या बोर्ड पर लाइट मारूँ तो बोर्ड के पीछे क्या लाइट जाएगा? नहीं जाएगा, तो ये अपारदर्शी माध्यम है। तो यही कहा जा रहा है कि प्रकाश जो होता है पारदर्शी माध्यम से गुजर जाता है या गुजरता है और अपारदर्शी माध्यम से नहीं गुजरता है, ठीक है। अब एक अगला पॉइंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि याद रखेंगे, जो मैं यहाँ सब जगह नहीं है तो मैं बोल दे रहा हूँ कि जो प्रकाश होता है, प्रकाश की संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। मतलब संचरण का मतलब ये होता है कि प्रकाश की गति के लिए, प्रकाश के चलने के लिए कोई भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। चाहे वो निर्वात में हो तभी प्रकाश चला जाएगा, वायु हो, कोई भी मतलब माध्यम हो, वायु हो, जल हो या आपके क्या हो, कोई भी मतलब निर्वात हो, उसमें प्रकाश क्या करता है, चल सकता है, गति कर सकता है। जबकि ध्वनि गति नहीं कर सकता। ध्वनि के लिए क्या होना चाहिए, वायु की उपस्थिति होनी चाहिए। यदि वायु ना हो तो हमारी आवाज़ या क्या होती है, हमारी आवाज़ किसी के पास नहीं पहुंच सकती, ठीक है, जब तक कि ध्वनि मतलब वहाँ पे वायु उपस्थिति ना हो। तो वायु क्या है, एक माध्यम है, तो वायु ध्वनि के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, परंतु प्रकाश के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। वायु ना भी हो तभी प्रकाश क्या होता है, चल जाएगा, ठीक है, वो गति करने करता रहता है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक आपको एक एक करके जो पॉइंट्स आपको लिखवाए गए हैं, ये आशा करता हूं दोस्तों कि बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा। तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम बात करते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो अब हम आगे बढ़ेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे। मैं यही कहूँगा कि मैं छोटी-छोटी मतलब वीडियो बना रहा हूँ अभी, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जितने आपको पढ़ाया जाए वो मतलब आज आप पढ़ें, कल तक आपको मतलब आज आपको उसको क्या कर ले, रिवाइज कर ले, उसको लर्न कर लें, और उसके बाद अगले जो अगला दिन है, ठीक है, उस दिन पर हम फिर से आगे टॉपिक पढ़ें और मतलब एक एक टॉपिक को पढ़ते जाएँ और उसी दिन आप उस टॉपिक को याद कर लें। इसलिए मैं छोटा छोटा वीडियो बना रहा हूँ और एक ही वीडियो में जितने भी उसके पॉइंट्स है, प्रकाश के बारे में जितनी भी बातें थी वो हमने बता दिया, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है, प्रकाश के बाद और आगे बढ़ेंगे कि परावर्तन अपवर्तन क्या होता है, ठीक है, प्रकाशिक माध्यम क्या होता है, ठीक है, तो इन सभी के बारे में हम आगे जानेंगे, ठीक है। तो मैं यही कहूँगा कि जितने आपको बताया जा रहा है उसे आप अच्छे से पढ़िए और उसे याद कर लीजिए और प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़िए, ठीक है। दूसरी बात, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जाएगा physics, chemistry, बायोलॉजी तीनों का, उस लिंक पर क्लिक करके आप अच्छे से जाकर अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, ये जो आपको टाइमिंग थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है, तो स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी टाइमिंग बता दे रहा हूँ कि आपको क्लास टेंथ का आपको कब मिलेगा आपको वीडियो, ठीक है। तो याद रखेंगे क्लास टेंथ का आपको सबसे पहली बात किया जाए physics की, ठीक है, तो physics का याद रखेंगे, physics का आपको डेली, आपको physics का केवल याद रखेंगे, physics को आपको मिल जाएगा वेडनेसडे को और थर्सडे को आपको आठ बजे एएम में क्या मिल जाएगा, आठ बजे सुबह में आपको मिल जाएगा physics का, ठीक है। आठ बजे आपको मिल जाएगा physics का वेडनेसडे और थर्सडे को सुबह में आठ बजे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब गुरुवार और क्या होता है, सॉरी बुधवार और बृहस्पतिवार को आपको मिल जाएंगे आठ बजे सुबह में एक एक वीडियो मिलेंगे रोज। और मैं आशा करता हूं कि एक महीने के अंदर, केवल एक मंथ, वन मंथ के अंदर आपको पूरा physics आपको पढ़ा दिया जाएगा। और केवल एक मंथ आप हमसे जुड़े रहिए, आपको physics में बहुत अच्छे समझ में आएगा। अब आते हैं दूसरा जो है केमिस्ट्री, ठीक है। तो केमिस्ट्री आपको मिलेंगे उसी दिन, ठीक है, वेडनेसडे और थर्सडे को ही आपको मिलेंगे बारह ए एम पे आपको मिल जाएंगे, बारह बजे दिन में आपको मिलेंगे क्या, यही केमिस्ट्री का वीडियो। और याद रखेंगे उसी दिन, उसी दिन बायोलॉजी को उसी दिन आपको मिलेंगे क्या, उसी दिन आपको मिलेंगे आठ बजे पीएम में आपको मिलेंगे, मतलब आठ बजे रात को मिलेंगे आपको बायोलॉजी के वीडियो, ठीक है। वेडनेसडे और थर्सडे को रोज आपको वेडनेसडे मतलब गुरु बृहस्पतिवार और बुधवार और बृहस्पतिवार को आपको मिलेंगे ये टॉपिक, ठीक है। आठ बजे दिन में मिलेंगे, फिर से बारह बजे दिन में मिलेंगे, ठीक है, और आठ बजे रात को मिलेंगे। ये आपको मिलेंगे क्या, क्लास टेंथ के लिए है, केवल क्लास टेंथ के लिए है। और क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए भी आपको वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक है। तो वो कब मिलेंगे वो हम उस वीडियो में बताएंगे, ठीक है, जब उस वीडियो की चर्चा होगी, ठीक है। तो आपको उम्मीद करता हूं दोस्तों बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।